Hello students, I am Mili Yadav and welcome to my YouTube channel Knowledge Etude Maths. Class 10th NCERT Real Number Chapter 1 Exercise 1.1 का क्वेश्चन नंबर 1 हम लोग सॉल्व करने जा रहे हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए जिससे आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिल सके। स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन में आपका यहाँ पर दिया है use Euclid's division algorithm to find the HCF of, आपके तीन पार्ट्स में यहाँ पे क्वेश्चंस दिए हुए हैं। तो सबसे पहले यहाँ पार्ट वन हम देखते हैं, आपको यूक्लिड्स डिवीज़न एल्गोरिदम यूज़ करना है। तो सबसे पहले हम यूक्लिड्स डिवीज़न लेमा को लिख लेते हैं। आपका क्या होता है यहाँ पर, by Euclid's division lemma, lemma में आपको ये बताया गया है A is equal to B Q plus R, where remainder जो है वो आपका ज़ीरो से बड़ा या इक्वल होगा, लेकिन आपके इस डिविजर से क्या होगा, छोटा रहेगा। यहाँ पर आपको पता है कि A is equal to B Q plus R में ए आपका क्या है, डिविडेंड होता है, बी आपका जो है वो डिवाइज़र होता है, डिविज़र होता है, और इसके अलावा आपका जो जो क्यू है वो आपका क्वेश्चंट है और ये आपका रिमाइंडर होता है। तो इसमें आपको बस इसी फॉर्मेट में रखना है। तो यूक्लिड्स डिवीज़न एल्गोरिदम में सबसे पहला स्टेप आपका ये होता है, स्टेप वन में आपको ये करना होता है कि इसमें सबसे पहले A is greater than B करना है, यानी ए क्या है ये बताना है और बी क्या है ये बताना है। तो जो बड़ी वाली वैल्यू होती है वो आपकी ए होती है, यानी वो आपकी डिविडेंड होती है, और जो छोटी वाली वैल्यू होती है वो आपकी डिविजर होती है, यानी 135। अब हम यहाँ पर यूज़ करेंगे यूक्लिड्स डिवीज़न एल्गोरिदम। तो सबसे पहले हम यहाँ डिवाइड करते हैं, 225 है, इसको 135 से क्या करना है, डिवाइड करना है। जैसे डिवाइड करेंगे तो ये आपका वन टाइम जाएगा, 135 है, ज़ीरो आ जाएगा। देन आप इसको माइनस करेंगे क्योंकि कैरी लेंगे, 12 हो जाएगा, 12 में से 3 माइनस करेंगे 9, यानी 90 आ जाएगा और ये आपका ज़ीरो हो गया। तो अब हम पहला स्टेप यहाँ पर देखते हैं, dividend is equal to divisor into quotient plus remainder, ये स्टेप लिखते हैं, यानी हमारा टू, ये आपका क्या है, स्टेप नंबर सेकेंड है, ये आपका स्टेप नंबर वन है। स्टेप्स आप एग्जाम में लिखिए या मत लिखिए उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं, स्टेप्स लिखने की ज़रूरत नहीं है, आप ऐसे सीधा भी लिख सकते हैं। तो two, two twenty five is equal to, अब ये वैल्यू और ये वैल्यू जो है आपकी, इसका मल्टीप्लाई करेंगे, यानी डिविडेंड इंटू क्वेश्चन, क्वेश्चन कितना है वन आया है और रिमाइंडर आपका नाइन्टी आया है। और यहाँ पर एल्गोरिदम का मतलब है एक पूरी सीरीज़ बनानी है और तब तक हम इसे डिवाइड करते जाएंगे जब तक हमारा रिमाइंडर ज़ीरो ना आ जाए। अभी भी रिमाइंडर क्या है, ज़ीरो नहीं है। हम यहाँ पर क्या कहेंगे, here R is not equal to zero, क्योंकि आपका क्या है दैट इज आर मीन्स क्या है यहाँ पे 90 is not equal to zero. तो हम क्या करेंगे, अगेन, अगेन हम यहाँ पे ये यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिदम अप्लाई करेंगे। तो यूक्लिड्स डिवीज़न, अब हम यहाँ पर एल्गोरिदम यूज़ कर रहे हैं क्योंकि एक बार किया है तो लेमा का यूज़ किया है, देन हम उसको बार बार कर रहे हैं तो वो एल्गोरिदम हो जाती है सीरीज़ आपकी। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, अब फिर से हम यहाँ पर क्या करेंगे, ए और बी को यहाँ पर सबसे पहले फाइंड करेंगे। तो अब समझना है ए क्या होता है और बी क्या होता है। तो जो अब आपका रिमाइंडर बन जाता है उसे आप जो है बी बनाएंगे, और जो आपका क्वेश्चन, जो आपका, अ, यहाँ पर डिविजर होता है उसे आप क्या बनाएंगे, अपना ए बनाएंगे। तो यहाँ पर 135 और बी की वैल्यू आ गई 90। देन फिर से डिवाइड करते हैं, यहाँ पर 90 है और ये 135 है, वन टाइम से जाएगा, उससे ज़्यादा जा नहीं सकता। 90 हो गया, यहाँ पे आपका 5 और ये आपका माइनस करेंगे तो 45 आएगा। यहाँ पर आप देख रहे हैं अगेन आपका रिमाइंडर 0 नहीं है, बट हम यहाँ पर पहले ये फॉर्मेट तो लिख लेते हैं कि 135 is equal to 90 into one plus forty five. अब हम यहाँ पर देख रहे हैं here, here r is not equal to 0 means 45 is not equal to 0। तो हम क्या करेंगे, फिर से क्या करेंगे, again Euclid's division algorithm again use कर रहे हैं यहाँ पे, यूज़, अ, यूक्लिड्स डिवीज़न एल्गोरिदम फिर से लगाएंगे। जब फिर से लगाएंगे यानी हम फिर से डिवाइड करेंगे तो हमें पहले क्या चाहिए, ए चाहिए। ए यहाँ पर क्या हो जाता है आपका, जो ये वाला पार्ट होता है वो ए हो जाता है और जो आपका रिमाइंडर होता है वो बी बन जाता है। तो ये आपका बी हो गया। फिर इसको हम डिवाइड करेंगे 90 से, तो आपका पता है नाइन्टी, अ, फोर्टी फाइव टू ज़ा नाइन्टी होता है, तो 2 टाइम्स जाएगा यहाँ पे, तो यानी कि आ गया 90 और आपका रिमाइंडर कितना आ गया, 0 आ गया। तो यहाँ हम यहाँ पे सीधा सीधा लिखते हैं देयरफॉर यहाँ पर 90 is equal to forty five into two plus zero. और जिस समय आपका रिमाइंडर 0 आया और जिस डिविज़र की वजह से आया है वही आपका क्या होता है, एच सी एफ होता है। तो हम यहाँ पर कहेंगे therefore H C F of 135 and 225 is equal to 45। तो ये हो जाएगा आपका आंसर। आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि जो लास्ट वाला स्टेप में जहाँ पर रिमाइंडर 0 आता है वही आपका क्या होता है, एच सी एफ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 है 196 एंड थ्री एट ट्रिपल, अ, डबल टू जीरो। इसे क्या करना है, एच सी एफ फाइंड करना है। हम यहाँ भी वही करेंगे, यहाँ पे भी डिवाइड करेंगे। सबसे पहला हमारा काम क्या होता है, यूक्लिड्स डिवीज़न लेमा यूज़ करते हैं। बाय यूक्लिड्स डिवीज़न लेमा A is equal to B Q plus R. अब ये आपका होता है जहाँ आर की जो वैल्यू है वो ज़ीरो के इक्वल या उससे बड़ी होगी, लेकिन बी से यानी डिवीज़र से छोटी होनी चाहिए, क्योंकि ये आपको पता है dividend is equal to divisor into quotient plus remainder. इसका मतलब ये है, यहाँ पर मैंने पहले क्वेश्चन में ये चीज़ लिख के आपको बता दिया कि इस फॉर्मेट की मीनिंग क्या होती है। यहाँ पर ए मतलब आपका डिविडेंड है, बी मीन्स आपका डिवीज़र है, क्यू मीन्स क्वेश्चन है, आर मीन्स रिमाइंडर है। फिर आपको यहाँ पर क्या करना है, सबसे पहला स्टेप काम क्या होगा आपका, सबसे पहला स्टेप होगा ए और बी को फाइंड करना, क्योंकि A is greater than B होता है यहाँ पे, तो जो बड़ी वाली वैल्यू होगी वही आपकी ए होगी, यानी three eight double zero double two zero and B आपका क्या हो जाएगा, वन नाइन्टी सिक्स हो जाएगा। अब हम यहाँ पर जब ये स्टेप फाइंड कर लिए तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं। हम इसको डिवाइड करेंगे three eight double two zero. अब इस क्वेश्चन में क्या करना है, हमने आपको बताया कि सबसे पहला स्टेप ये होता है कि आप जब इसको सॉल्व कर रहे हैं तो जैसे आपका यहाँ पर था कि नाइन्टी से आप एक्सेस ये जा नहीं सकते हैं, क्योंकि वन थर्टी फाइव है जो वो क्या है नाइन्टी से बड़ा है, तो जब यहाँ पर रिमाइंडर इससे छोटा आ जाता है तो वो अब उसके आगे आप उसको सॉल्व नहीं करेंगे, देन अगेन फिर आपको यूक्लिड्स एल्गोरिदम यूज़ करना पड़ रहा है। इसको इस क्वेश्चन में भी हम क्या करेंगे, डिवाइड करते जाएंगे। तो सबसे पहले हम देख रहे हैं यहाँ पे आपका आ, ये वन नाइन्टी सिक्स है, तो यानी तीन नंबर्स तक हम यहाँ भी लेके जाएंगे। तो सबसे पहले देखते हैं ये वन टाइम्स ही जाएगा, तो वन टाइम्स जाएगा तो वन नाइन्टी सिक्स हो जाएगा यहाँ पे। तो यहाँ सिक्स में से टू माइनस हम टू में से माइनस नहीं कर सकते तो कैरी लेंगे, ट्वेल्व हो जाएगा, ट्वेल्व में से सिक्स माइनस करेंगे तो सिक्स आ जाएगा। फिर आपका ये सेवनटीन हो जाएगा क्योंकि एक वन इसको कैरी लेना पड़ेगा, तो सेवनटीन में से नाइन माइनस करेंगे तो नाइन, और आपका ये जो है टू हो गया है, टू में से वन माइनस करेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका वन हो जाएगा, वन मिनट सेवनटीन में से माइनस करेंगे तो एट हो जाएगा यहाँ पे। फिर उसके बाद आप यहाँ देख रहे हैं वन एट्टी सिक्स है, वन नाइन्टी सिक्स है, छोटा है उससे, इसका मतलब है आपको यहाँ पर टू और चाहिए, तो आप इस टू को भी यहाँ पर क्या करेंगे, उतार लेंगे। देन हम इसको ले जाएंगे। अब देखते हैं कितने टाइम्स जा रहा है, लास्ट में टू आ रहा है और ये आपका थ्री नंबर्स है, ये टू, ये आपका फोर नंबर्स में है, इसका मतलब यहाँ पर आप इसको नाइन टाइम्स ले जा सकते हैं। कोशिश करके देखते हैं, नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर, कैरी फाइव, और नाइन नाइन ज़ा एट्टी वन, एट्टी वन और फाइव कितना हो जाएगा आपका एट्टी सिक्स हो जाएगा, यानी सिक्स आ जाएगा और आपका कैरी एट हो जाएगा। नाइन नाइन ज़ा वन आपका हो जाएगा एंड नाइन और एट, नाइन और एट ऐड करेंगे तो सेवनटीन आ जाएगा। फिर हम इसको माइनस करेंगे तो ये कितना आएगा आपका यहाँ पे एट आ जाएगा। एंड यहाँ पर आपका क्योंकि इसको कैरी लिया है इसने, क्योंकि ये ट्वेल्व हो गया तो, तो ये आपका फाइव हो गया, तो अब इसमें से इसको कैरी लेंगे तो ये सिक्स में से सेवन, सेवनटीन में से सिक्स माइनस करेंगे तो नाइन हो जाएगा। देन आपको यहाँ पे देख रहे हैं ये आपका seven minus seven zero, seven one minus one zero, लेकिन नाइन्टी एट इससे बहुत छोटा है, यानी ज़ीरो भी इसको हम यहाँ पर उतार लेते हैं। अब हम लेके जाते हैं यहाँ पे वन नाइन नाइन एट्टी कैसे आएगा, अगर हम फाइव टाइम्स लेके जाएंगे तो यहाँ पर फाइव सिक्स जा क्या हो जाता है आपका थर्टी होता है, यानी जीरो आता है उसमें, इसका मतलब है कि ये फाइव टाइम्स जा सकता है। तो फाइव टाइम्स लेके जाते हैं इसको, यहाँ पर आपका जाएगा फाइव फाइव सिक्स थर्टी थ्री आपका कैरी हो जाएगा। फिर फाइव नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव और थ्री आपका हो गया फोर्टी एट, यानी आपका कैरी फोर हो जाएगा और फाइव वन ज़ा फाइव और फाइव फोर नाइन, यानी ये आपका पूरा पूरा जीरो आ गया रिमाइंडर। इसका मतलब है इस क्वेश्चन में आपको एक ही बार में सारी चीज़ डिवाइड करने से मिल गई है। अब यहाँ पर आप इस वाले फॉर्मेट को लिखेंगे ना कि dividend is equal to quotient into remainder plus quotient into quotient plus remainder. तो यहाँ पर डिविडेंड आपका कितना था, ये बड़ी वाली वैल्यू यानी three eight double two zero is equal to, अब ये जो होती है वैल्यू इनके और इनके मल्टीप्लाई और प्लस इनके बराबर होती है, यानी हम कहेंगे one ninety six into one ninety five plus zero. अब यहाँ पर क्या होता है कि जो लास्ट में जिस वैल्यू से ज़ीरो आया है, जिस वाले डिविज़र से ये ज़ीरो आया है, वही इसका एच सी एफ होता है। यानी यहाँ पर आपको दोबारा डिवाइड करना ही नहीं है इस क्वेश्चन में, एक ही डिवीज़न से आपका एच सी एफ फाइंड हो गया। यानी हम कह सकते हैं therefore H C F of one ninety six and three eight double two zero is equal to one ninety six, यानी इसका एच सी एफ क्या हो जाएगा, वन नाइन्टी सिक्स ही होगा, क्योंकि यही आपका एक ही बार डिवाइड से आ रहा है। तो ये है क्वेश्चन नंबर आपका, इसी में ही पार्ट नंबर टू है। अब इसका हम पार्ट नंबर थ्री देख लेते हैं। पार्ट थ्री में आपको बोला है इसका eight hundred sixty seven and two fifty five का निकालना है एच सी एफ। इसका एच सी एफ निकालने के लिए हम फिर से यहाँ पर क्या यूज़ करेंगे, by Euclid's division lemma. Lemma में ये बोला जाता है A is equal to P Q plus R where remainder is greater than और equal to zero and less than to B. अब हम यहाँ पर क्या करते हैं, सबसे पहले स्टेप में ये होता है कि इसको फाइंड करेंगे A is greater than B. A यहाँ पर क्या है एट हंड्रेड, ए की वैल्यू आपकी कितनी है eight hundred sixty seven and B की वैल्यू है two hundred fifty five, means eight hundred sixty seven is greater than two hundred fifty five. यही पॉइंट्स आप इधर भी लिख सकते हैं कि यहाँ पर आपका ये जो है इज़ ग्रेटर देन है वन नाइन्टी सिक्स के, एंड इस पॉइंट को आप यहाँ भी लिख सकते हैं कि two hundred fifty five is greater than one hundred thirty five. ये स्टेप्स आप इसमें से लिखेंगे। फिर देन आप यहाँ पर क्या करेंगे, इसमें एट सिक्सटी सेवन, अब इसको डिवाइड करते हैं तो जब हम डिवाइड करेंगे तो टू हंड्रेड फिफ्टी फाइव है, एट हंड्रेड सिक्सटी सेवन है। ये आपका कितने टाइम्स में भी पॉसिबल हो सकता है, इसको हम लोग चेक करके देखते हैं। आई थिंक ये आपका थ्री टाइम्स जाएगा, क्योंकि आपका यहाँ पर जो है ये फाइव थ्री टू सिक्स है और ये एट आ रहा है, तो इसका मतलब है कि थ्री टाइम्स जा सकता है। फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन कैरी वन, then five three ज़ा फिफ्टीन और सिक्सटीन कैरी वन और थ्री टू ज़ा सिक्स और सेवन, यानी सेवन हंड्रेड सिक्सटी फाइव आ रहा है। सेवन माइनस फाइव करेंगे टू, सिक्स माइनस सिक्स करेंगे zero and eight minus seven करेंगे तो वन, लेकिन आपका तो रिमाइंडर ज़ीरो नहीं आया, यानी यहाँ पर हमारा क्या आ रहा है, डिविडेंड इज इक्वल टू, यहाँ पर आ रहा है आपका divisor means two hundred fifty five into quotient plus remainder है वन हंड्रेड टू। अब यहाँ पर क्या है, हम कहेंगे here, here R is not equal to zero, ये जो आर है आपका डी ज़ीरो नहीं आया और ज़ीरो तक, और एल्गोरिदम में ये कहा जाता है, एल्गोरिदम का मतलब ही होता है कि तब तक हम इसे डिवाइड करते जाएंगे जब तक ये सीरीज़ ज़ीरो ना हो जाए, इसका रिमाइंडर ज़ीरो ना हो जाए, इसी को एल्गोरिदम कहते हैं। और यूक्लिड्स ने यही चीज़ जो है फाइंड की थी। तो यहाँ पर यानी आपका जो है that is one zero two, that is one zero two is not equal to zero. तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, अगेन हम यहाँ पर क्या करेंगे, अप्लाई करेंगे, again apply Euclid's division algorithm. अब एल्गोरिदम हो गया, ये लेमा नहीं है, एल्गोरिदम है, यानी इसकी सीरीज़ बनानी पूरी। तो हम यहाँ पर फिर से क्या देखेंगे, ए हमारा अब क्या हो जाएगा, जो ये वाला पार्ट होता है वो ए हो जाता है और जो रिमाइंडर होता है वो आपका क्या हो जाता है, बी बन जाता है। फिर हम यहाँ पर सॉल्व करेंगे अगेन कि वन ज़ीरो टू है, इसे डिवाइड करेंगे टू फिफ्टी फाइव से, तो कितने टाइम जाएगा, वन टाइम से जाएगा, तो यानी ये वन ज़ीरो टू आ गया, ये आपका आएगा थ्री और ये आएगा आपका फाइव, यानी ये आपका फिफ्टी थ्री आ गया। वन मिनट यहाँ पर देखते हैं माइनस करके, हाँ माइनस तो ठीक है, ये आपका टू टाइम्स जा सकता है क्योंकि ये तो आपका वन ज़ीरो टू, टू ही है, इसको हम टू टाइम्स से जाते हैं, टू टू ज़ा फोर टू, क्योंकि ये पॉसिबल है चला जाएगा, तो ये आपका वन आ जाएगा और ये आपका फाइव आ जाएगा, टू माइनस टू ज़ीरो हो जाता है, यानी फिफ्टी वन आ रहा है। यहाँ फिर से आपका रिमाइंडर ज़ीरो नहीं है, बट हम यहाँ पे पहले लिख लेते हैं two hundred fifty five is equal to one hundred two into two plus fifty one. यहाँ पर हम कहेंगे here, here r is not equal to zero, that is fifty one is not equal to zero. तो हम यहाँ अगेन अप्लाई करेंगे, again apply Euclid's division algorithm, और इसमें ए क्या हो जाएगा आपका, हो जाएगा वन हंड्रेड टू, और बी क्या होता है, रिमाइंडर होता है। ये तो आपको अब ची-, ये चीज़ तो समझ में आने लगी होगी कि बी क्या होता है, रिमाइंडर होता है। फिर अगेन यहाँ पर डिवाइड करेंगे फिफ्टी वन को हम किससे करेंगे डिवाइड, हम यहाँ डिवाइड करेंगे वन हंड्रेड टू से, ये आपका टू टाइम्स चला जाएगा, टू टू, टू वन ज़ा टू, फाइव टू ज़ा टेन, यानी ये पूरा पूरा आपका ज़ीरो आ रहा है यहाँ, यानी यहाँ पर आपका रिमाइंडर ज़ीरो आ रहा है। इसका मतलब हम लिखेंगे one hundred two is equal to fifty one into two plus zero, और जिस वाले डिविज़र से आपका रिमाइंडर ज़ीरो आता है वही आपका एच सी एफ होता है। देयरफॉर यहाँ पर एच सी एफ क्या हो जाएगा, H C F of eight hundred sixty seven and two hundred fifty five is equal to क्या हो जाएगा, फिफ्टी वन। ये हो गया हमारा आंसर। तो आई होप ये क्वेश्चन नंबर वन आपको समझ में आ गया होगा। मेरे वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। Thank you so much for watching.